सबसे पहले तो इसको गले लगाया कि जो मेरी तमन्ना थी वो तुमने पूरी कर दी।
हाँ। हाँ।
दादाजी के ज़माने में उन्होंने एक पैसा अपने शादी में नहीं लिया, बशर्ते कि अपने जहाँ शादी किया उन लोगों को लिए किया।
हाँ।
हमारे फादर ने नहीं लिया।
हाँ। दे देना।
किसी का अगर लालच है
नहीं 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 नहीं
हाँ नहीं
तो
नहीं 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 बिल्कुल
पक्का। विरोध करने के लिए तैयार हैं।
हाँ ये करेगी,
बिल्कुल बिल्कुल। गलत चीज़ का तो नहीं नहीं गलत
विरोध
लेकिन एक
चीज़ तो अगर
हाँ
फादर का जो
पापा को नहीं मना करूंगी तो फिर दुनिया में लोगों को कैसे बोलूंगी कि ये गलत
हाँ। गलत के लिए रोकेंगे तो रोकेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। जो चीज़ सब बोलते हैं कि ये करना है वो जब इवेंचुअली सब कुछ when things fall into place तो you will find your name in that PDF that you aspire for.
जी। हम्म।
लोगों को यही बोलूँगी कि किसी की जर्नी बहुत शॉर्ट एंड सिंपल सी होती है, किसी की थोड़ी लॉन्ग हो जाती है, आर्डुअस हो जाती है।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप live cities देख रहे देख लीजिए ध्यान से। हमारे बगल में है Sonal Singh. रैंक जानिए, रैंक है एट, बीपीएससी में रैंक एट लाई है। सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई आपको।
Thank you very much sir.
कैसा लग रहा है सोनल की रैंक एट आप लाई है तो कैसा लग कैसा रहा है?
अभी वही है कि सिंक इन हो रहा है। अभी तक सुनते आते थे कि जब रैंक आ जाती है, जब लिस्ट में नाम दिख जाता है तो सिंक इन करने में टाइम लगता है।
जी
वो एक्चुअली अब फील हो रहा है कि हाँ सच में सिंक इन करने में टाइम।
कि सच में आ गया। ये बताइए कि जब आपने रोल नंबर डाला तो फ्लैश हुआ होगा आपका नाम और रैंक एट।
नहीं, मैं कंट्रोल एफ कर ही रही थी, बट जितनी देर में मैं कंट्रोल एफ कर रही थी उतनी देर में मुझे अपना नाम दिख गया, तो मुझे सर्च करना।
जर्नी के जर्नी के बारे में हम जानना चाहेंगे कि ट्वेल्थ आपने कहाँ से किया, कहाँ रहती थी, क्या करती थी, कितना पढ़ती थी और कितना सोती थी, वो भी हम जानना चाहते हैं।
इनिशियली um, मैंने अपनी जो स्कूलिंग है वो पटना से, लेकिन मेजरली जयपुर से करी है।
हम्म।
उसके बाद मैंने बीटेक किया है electronics and communication engineering Rajasthan technical university से।
ji. जी।
फिर मैंने यूपीएससी की प्रिपरेशन शुरू करी, उसमें फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया था तो मैंने तीन बार अटैम्प्ट किया है यूपीएससी जी, और उसमें फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ।
यूपीएससी आपने कितनी बार अटेम्प्ट किया? तीन बार। हम्म।
तो जब सिक्सटी सेवेंथ की वैकेंसीज आई, मैं एक्चुअली देखती नहीं थी कि बीपीएससी की भी वैकेंसीज आती है और ये सब नहीं, मतलब उस समय तक तो फुल फोकस,
हम्म। हाँ। अरे ध्यान ही नहीं जाता था। यूपीएससी में इतना डूबी रहती थी सोनल की, ध्यान ही नहीं रहता कि बीपीएससी का भी वैकेंसी आता है।
उस समय तक फोकस नहीं था।
जी।
तो पापा थे घर पे और लोग, मम्मी वगैरह सबने बोला कि एक बार ट्राई कर लो कि बीपीएससी में भी।
हम्म। मतलब मन नहीं था सोनल का, पिताजी और मम्मी जी ने कहा कि एक बार ट्राई कर लो।
हाँ, मतलब मुझे पता नहीं था कि एग्जैक्टली क्या पोस्ट होते हैं, क्या प्रोसीजर है।
जी।
मैं, मुझे एग्ज़ाम का पैटर्न भी उस समय तक, उस समय तक नहीं पता था।
हम्म। हम्म।
तो मुझे जब बोला कि एक बार ट्राई कर लो, तो मैंने फॉर्म भर दिया।
हम्म। हम्म।
फिर ये जर्नी इतनी लंबी खिंचती जाती थी, sixty seven BPSC famous and famous for, हाँ हाँ, तो मैं उस समय तक इतना ज़्यादा, मतलब I got so freaked out कि मैंने कहा अब दूसरी बार तो बोलना मत कि सिक्सटी एट देना है, सिक्सटी नाइन देना है।
जी। ये हुआ वो वो बहुत बवाल हुए। अब हो गया, एक बार दिले बहुत है।
हाँ, मैंने सिक्सटी सेवन दे लिया, अब काफ़ी है, अब नहीं बोलना कि सिक्सटी एट सिक्सटी नाइन दे लो।
हाँ हाँ। जी।
तो सिक्सटी सेवन में ही हो गया था।
पहले अटेम्प्ट में आपने झंडा कर दिया।
हाँ, बीपीएससी में तो पहले ही अटेम्प्ट।
क्या आप क्या अलग करती थी, प्लीज़ लोगों को बताएं, क्योंकि रैंक एट आया है आपका, लोग बहुत ज़्यादा अच्छा फील करेंगे जब एक रैंक एट वाले उनको कुछ समझाएंगे।
अलग कुछ नहीं करते थे, जो हर कोई बोलता है ना कि करना है वो बाकी लोग कर नहीं पाते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं भी अभी तक कुछ ना कुछ मिस्टेक्स रह जा रही थी कहीं पर, तो नहीं हो पा रहा था।
हम्म।
तो जो चीज़ सब बोलते हैं कि ये करना है, वो जब इवेंचुअली सब कुछ when things fall into place, तो you will find your name in that PDF that you aspire for.
जी। हम्म। तो ये बताइए कि आपने फिर, अ, हर चीज़ अब यू-, BPSC की तैयारी कहाँ से की?
मैंने BPSC की तैयारी ऐसा सच नहीं करी है, मैंने यूपीएससी की तैयारी करी थी, तो उसका बेस मेरा स्ट्रॉन्ग था, तो मुझे BPSC के लिए कोचिंग वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ी थी।
हम्म। जी।
तो, अम, मैंने BPSC के लिए कुछ कोचिंग वगैरह नहीं था। इनिशियली दिल्ली में रह करके मैंने कोचिंग करी थी।
इनिशियली में।
हाँ।
पिताजी भी यहाँ मौजूद हैं, पिताजी से ज़रूर पूछेंगे, उसके बाद सोनल आप पर आएंगे। एक पिता का छाती चौड़ा हो जाता है, सब एकदम ढिंडोरा हो जाता है कि बेटी निकाल ली है BPSC. आप बताइए कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया फील हो रहा है।
जी।
और सच पूछिए तो मैं इसको शुरू से ही, जो मैं राजस्थान जयपुर में पढ़ाना शुरू किया, इस एम के साथ ही पढ़ाना शुरू किया कि इसको आईएएस या आईपीएस जो भी हो, हाँ यही बनाना है।
हाँ। जी। तो बड़ा अधिकारी ही बनाना। हाँ। अच्छा, आप बेटा है कि नहीं आपका?
तो बेटा है ना, वो भी जो इंजीनियरिंग ये की है वही एक साथ आगे पीछे ये लोग।
तो क्या करता है वो? हम्म, जी। जी, कितने बेटे बेटी हैं आपके?
एक बेटी है बड़ी, इससे छोटा है मेरा बेटा,
हाँ। तो बेटी को तो बना दिए बड़ा एकदम अधिकारी अब।
तो वो भी अभी इंजीनियरिंग पास किया है, ठीक है ना, पास करके अभी उसने जयपुर में ज्वाइन किया है।
हाँ। जी। जी।
और उसके लिए भी मेरे मन में,
जब रिजल्ट आया तो साथ में थे कि अलग अलग थे?
घर में एक साथ थे, एक साथ थे।
एक साथ थे। तो मतलब क्या कर दिए उसके बाद, जब जैसे आपने स्क्रीन पे देखना कि आपकी बेटी का नाम आ गया एट रैंक।
सबसे पहले तो इसको गले लगाया कि जो मेरी तमन्ना थी वो तुमने पूरी कर दी।
हाँ। हाँ।
मैं, मैं, मैं बहुत इसके ऊपर जितना मैंने विश्वास किया, अपने से ज़्यादा इस पर विश्वास किया है, अपने से ज़्यादा।
तमन्ना शुरू से थी अपने से ज्यादा।
इसलिए कि मैं, मैं बाप होने के नाते अपने बच्चों को तो भली भांति मैं जानता हूँ, पहचानता हूँ कि मेरे बच्चे किस लायक हैं।
जी। हाँ।
तो इससे मेरी उम्मीद शुरू से, शुरू से ये थी, होनहार जबान के होत चिकने पाँव।
हम्म। जी, आज दिल बोल रहा है, एक पिता का दिल बोल रहा है।
हाँ, तो
आप, आप बात से समझ रहे होंगे, एक पिता का दिल बोल रहा है।
आप, आप ये समझिए कि नर्सरी से लेकर के और इंजीनियरिंग तक टॉप ही,
जी। हाँ। सोनल, आप पास आ जाइए पिताजी के, क्योंकि आज जो जब ये बोल रहे हैं तो दूर नहीं होना आपको। हाँ।
टॉप ही रही है जी।
हम्म।
टॉप हम कंटिन्यूअस।
टॉप ही रहे। हाँ।
ये इंजीनियरिंग कॉलेज में मैंने बहुत कम क्लास जाती थी, तो इसके टीचर मेरे पास कंप्लेन करते थे कि मैं उसको डिबार कर दूंगा, इस बार परीक्षा नहीं देने दूंगा उसको।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो मैं इससे बोलता था कि अरे सोनल, ये तुम्हारे सर हमारे पास इस तरह की बात कर रहे हैं, तुम क्यों?
जी।
बोला कि पापा इनको बोलने दीजिए, ये घर पे आके मेरा फॉर्म भरवाएंगे, मुझसे बढ़िया रिजल्ट इनका लाएगा कौन?
हाँ।
ये इसका कॉन्फिडेंस था शुरू से, शुरू से
शु-, शुरू से कॉन्फिडेंस है। बहुत पिता जो मौजूद हैं ये वीडियो देख रहे हैं, वो अपनी बेटी को पढ़ने नहीं देते हैं।
जी। नहीं तो गलत करते हैं ना। बेटी को सबसे ज़्यादा आप प्यार दीजिए, उसको आगे प्रोत्साहित कीजिए।
हाँ। हाँ।
बेटी से बड़ा कोई मतलब कि आपके लिए धन नहीं है। बेटा जो है ना, वो अपने कर्मों से, बेटा जो है वो अपना सब कुछ अपना करे, उसके लिए भी उस कोई कमी मत कीजिए।
हाँ। जी। हम्म।
और समानता दोनों में रखिए परमानेंट।
हाँ।
और लड़की जो है, ये बात हकीकत है कि लड़की को किसी दूसरे के घर में जाना है, ये सच्चाई है।
हम्म। हाँ।
तो उस अपनी बेटी को आप इस लायक बना दीजिए कि तरह तरह का परिवेश तो आप देख ही रहे हैं कि किस किस तरह के लोग हैं, क्या क्या ये, हाँ हाँ, वो अपने जीवन में कभी भी उसको अफसोस नहीं रहे कि हम अपना जीवन जो है ढंग से जीने में असमर्थ हैं।
जी। कि हर सिचुएशन में वो अपने आप को ढाल ले। आप पर हम फिर आएंगे, पिताजी बगल में हैं, जितना आप नहीं बोले उतना पिताजी बोल दिए, बोले कि शुरू से उम्मीद थी कि बेटी कुछ कमाल और धमाल करेगी।
हर पेरेंट्स को होती है, उनको भी थी। अ, मुझे भी कॉन्फिडेंस था अपने ऊपर, बट, अ, जब एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं तो एक्चुअली मेरा सब्जेक्टिव बेंट ऑफ माइंड काफ़ी ठीक ठाक है, मुझे भी ऐसा फील होता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव में थोड़ा सा हेवायर हो जाता है।
जी। जी।
तो ये था कि प्रीलिम्स एक बार निकल जाए, क्योंकि यूपीएससी में मेंस लिखने के बाद जब प्रीलिम्स नहीं निकला तो I got really under confident.
जी।
तो भी इन्होंने मुझे बोला कि अरे प्रीलिम्स तो हो ही गया है, आजकल इतना डाइसी हो गया है, हो जाता है।
हम्म। अब बड़ा जिम्मेदारी वाला काम आपके जिम्मे है, आपके कंधे पे बड़ा बोझ वाला नहीं, जिम्मेदारी वाला काम आ जाएगा, तो सब कर लीजिएगा ना।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर नहीं करना होता तो इतना लंबा समय खींचते नहीं, क्योंकि ऑफर्स मतलब ऑप्शंस होते हैं लोगों के पास कि छोड़ करके एक हार नहीं मान जाते,
हम्म, जी, हार मान जाते लोग। आप हार, अच्छा आप ये बताइए कि हार आप क्यों नहीं मानी?
क्योंकि हमेशा से एक फोकस के साथ आई थी।
क्योंकि टूटी तो आप भी थी।
जी, टूटता हर इंसान है, लेकिन टूट करके ही उठना पड़ता है, क्योंकि लाइफ में ये एक तो एक एग्जाम है, लाइफ में ऐसे बहुत सारे सिचुएशंस आएंगे जब बहुत बार टूटेंगे, बहुत बार उठना पड़ेगा, तो टूट करके बिखर जाना तो ऑप्शन नहीं होता है ना।
अंकल जी, सबसे मेन सवाल जो एक पिता से होता है, बेटी को दूसरे घर भेजिएगा, दहेज दीजिएगा कि नहीं दीजिएगा?
जी, मैं आप दहेज के लिए मेरा जो अपना प्रिंसिपल है, हमारे यहाँ खानदानी अपनी बात बता देता हूँ।
जी, मतलब कि एकदम सच बोल रहे हैं।
दादा के, हाँ, दादा के पीरियड से पता कर सकते हैं, मेरा खानदान का हिस्ट्री आप पता कर सकते हैं।
हाँ। जी।
दादाजी के ज़माने में उन्होंने एक पैसा अपने शादी में नहीं लिया, बशर्ते कि अपने जहाँ शादी किया उन लोगों को लिए किया।
हाँ।
हमारे फादर ने नहीं लिया।
हाँ।
हम दो भाई हैं, हम दोनों भाई में जिसने भी आकर के कहा कि बच्चा बाबू आप क्या लीजिएगा, मेरे पिताजी का नाम था बच्चा बाबू, आप क्या लीजिएगा बोलिए तो शादी हमारे यहाँ कीजिए।
हाँ। हम्म।
जिसने भी पैसे का नाम लिया बोला कि तुम बैल खरीदने आए हो, हमारा बेटा बैल है कि भैंस है क्या है, ये इस तरह की बात जो करेगा उसके यहाँ शादी नहीं होगी, कहीं कोई नहीं लिया।
हाँ। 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 मतलब दहेज आपके परिवार में कोई लिया ही नहीं, तो इन, इन ये हाँ।
ले, लेकिन नहीं, जो समस्याएं हैं, जो समस्याएं हैं जिस तरह से माने सामाजिक वातावरण आपके Bihar में या फिर हिंदुस्तान में है, तो उसमें बेटी के लिए अगर मजबूरी होती है कि भाई इतना करने के बावजूद भी <laughs> मतलब कि अगला पक्ष जो है जहां हमको या इसको सब तरह से पसंद आवे, तो उस कंडीशन में
एनवायरनमेंट, हाँ, हाँ। जी। हम्म। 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 हम्म।
दे देना।
किसी का अगर लालच है तो
नहीं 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 नहीं
हाँ नहीं पक्का
आप ये, ये,
बिल्कुल
विरोध करने के लिए तैयार है।
हाँ ये करेगी
बिल्कुल बिल्कुल। गलत चीज़ का तो नहीं नहीं, गलत
विरोध
लेकिन एक
चीज़ तो अगर
हाँ
फादर का जो
पापा को नहीं मना करूंगी तो फिर दुनिया में लोगों को कैसे बोलूंगी कि ये गलत है।
हाँ। गलत के लिए रोकेंगी तो रोकेंगे, गलत के लिए रोकेंगे।
बिल्कुल रोकूंगी।
तो आप मैं क्या करूं, एक मेरा जो अपना सेंटिमेंट है एक बाप
उस समय आपका कोई जादू काम नहीं देगा। हाँ
वो
का, मैं
जी हाँ, लेकिन रोक देना है।
सेंटिमेंटल होके जो बोले, लेकिन लॉफुली एथिकली जो सही होगा वही होगा।
गलत आज हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
ना ना आप आप समझिए ना कि हम लोग तो इसके विरोधी हैं आज तक कोई। अच्छा दूसरी बात, हाँ ये इमोशन माने जो सच्चाई है, मैं बिल्कुल ग्राउंड लेवल की जो बात होती है वही मैं आपके सामने रख रहा हूँ।
आपका इमोशन बोला है। हाँ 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 जी जी। चलिए अब ज्यादा बातचीत नहीं करेंगे दहेज पे, पता चला इधर से पिताजी बोल रहे हैं, इधर से बेटी जी बोल रहे हैं, और फिर हो गया बहस, उसके बाद हो गया इंटरव्यू। रैंक एट आया है, आपको बहुत बधाई।
Thank you.
लोगों को क्या बोलना चाहेंगे?
लोगों को यही बोलूँगी कि किसी की जर्नी बहुत शॉर्ट एंड सिंपल सी होती है, किसी की थोड़ी लॉन्ग हो जाती है, आर्डुअस हो जाती है। Um, आप जिस फोकस के साथ एंटर करते हैं, तो अगर मान लो कि सिलेक्शन ना सिलेक्शन वो part and parcel of life है, लेकिन कभी भी इस पर्टिकुलर जर्नी के कारण खुद को सेल्फ डाउट करना मत शुरू कीजिए।
हम्म जी
मेंटल हेल्थ बहुत ज़रूरी है, उसके ऊपर बात नहीं होती है।
हम्म
बहुत टाइम आएगा जब आप खुद पे डाउट करना शुरू कर देंगे, ये सबसे ज़्यादा डिबिलिटेटिंग होता है अपने लिए और आपके आसपास वालों के लिए। तो कभी भी
धुआंधार परफॉर्मेंस के लिए आप रेडी हैं अब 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 किसी को छोड़ना ही नहीं है।
<laughs> नहीं नहीं सब।
चलिए देखिए, सोनल हमारे साथ मौजूद थी और आज जो आपने इंटरव्यू देखा ना वो एकदम अलग था। पिताजी भी थे, सब चीज़ बताए, बहस भी छिड़ गई कि दहेज लेना है कि नहीं लेना है, सब चीज़ मिक्स आंसर आपको मिला और जर्नी के बारे में सबसे मेन चीज़ था रैंक एट आया है तो लोगों को मोटिवेशन भी मिला होगा। तो बस live cities के साथ बने, मैं चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।